नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नताशा। आज की वीडियो में लेके आई हूं मैं रिश्तों को साथ साथ मोहब्बत को तार तार करने वाली एक ऐसी कहानी जो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है। दिल्ली में होने वाले ये चर्चित घटना जिसने भी सुनी उसके रोंगटे खड़े हो गए। कोई इतना कैसे गिर सकता है, कोई इतना क्रूर कैसे हो सकता है, जिससे मोहब्बत के दावे किए उसको ही 36 टुकड़ों में बांट दिया गया। साथ में खुद को बचाने के लिए उन टुकड़ों को हर रोज़ जंगल में फेंका गया। ना तो उसकी ज़िंदगी छोड़ी और ना ही मरने के बाद उसको शांति मिले, इस तरीके की उसकी हालत छोड़ी। आइए बात करते हैं श्रद्धा मर्डर केस की। मुंबई जैसी बड़ी सिटी से आने वाली श्रद्धा अपनी उड़ानों को भरने के लिए एक कॉल सेंटर में जॉब करने के लिए जाती है, जहां पर उनकी मुलाकात aftab से होती है। दोनों का रिश्ता परवान चढ़ता है, दोस्ती परवान चढ़ती है और मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। घर वालों को ये रिश्ता मंजूर नहीं होता, फिर भी श्रद्धा aftab को नहीं छोड़ती। प्यार का आलम इस कदर उनके सर पर चढ़ा हुआ था कि वो सब कुछ छोड़कर, अपने परिवार को छोड़कर दिल्ली आकर aftab के साथ ओपन रिलेशनशिप में रहने लगी। टाइम बढ़ता गया, दोनों का साथ बढ़ता गया, लड़ाई झगड़े बढ़ते गए और जो लड़ाई का मुख्य कारण था वो था श्रद्धा को aftab को फोर्स करना शादी के लिए, क्योंकि वो काफ़ी दिनों से साथ रह रहे थे। तो श्रद्धा चाहती थी कि aftab उनके साथ कमिटमेंट करे ज़िंदगी भर के लिए साथ रहने का, और ये उनकी सोच कुछ गलत भी नहीं थी। जब कोई किसी के साथ में रिलेशन में होता है और इस तरीके से उसके लिए सब कुछ छोड़ के आता है तो वो सोचेगा कि उसको लाइफ टाइम का कमिटमेंट मिल जाए कि कहीं ऐसा ना हो कि जब तक उसकी एज है तो वो उसके साथ हो और उसके बाद उसको छोड़कर अपने घर वालों के साथ में चला जाए। लेकिन aftab इस कमिटमेंट को तैयार नहीं था और काफ़ी ज़्यादा वो परेशान हो चुका था इन सब लड़ाई झगड़ों से। वह पीछा छुड़ाना चाहता था क्योंकि उसके लिए सिर्फ वो एक टाइम पास थी। वो ना तो श्रद्धा से प्यार करता था और ना ही उसके साथ में रहना चाहता था। इसके अंतर्गत aftab ने एक प्लान बनाया। प्लान को अंजाम देने के लिए उसने एक दिन श्रद्धा का कत्ल कर दिया। उसके बाद मार्केट गया, मार्केट से फ्रिज खरीदा, साथ में चाकू खरीदा और अपने घर वापस आ गया। हर रोज़ वह उस लाश के टुकड़ों को जो उसने काट के उस फ्रिज के अंदर रखे हुए थे, 36 टुकड़ों को, कहीं किसी पर शक ना हो, कहीं किसी का इन पर शक ना हो, कहीं कोई इनसे कोई सवाल ना पूछे, हर रोज़ उन टुकड़ों को उठाता, पन्नी में भरता और जाकर कहीं बाहर फेंक आता। एक टुकड़ा एक रोज़ एक रात को अलग अलग जंगल में अलग अलग जगह पर फेंका जाता, जिससे कि ना तो लाश मिले और ना ही लाश का पता चले कि ये किसकी लाश है। aftab का प्लान था कि क्योंकि घर वालों से अभी इनका इतना मतलब नहीं है shradha का, घर वाले उनसे बात तो करते थे लेकिन उनको माफ़ नहीं किया था, तो उसका प्लान था कि सब कुछ ख़त्म करके अपने घर वापस चला जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एक रोज़ shradha के पिता ने shradha को कॉल किया। जब कुछ समय तक वह फ़ोन करते रहे, फ़ोन नहीं उठे, तो वह शक करने लगे कि आखिर उनकी बेटी के साथ कुछ गलत तो नहीं हुआ। बात पुलिस थाने तक जा पहुंची और जो पिता का शक था वो यकीन में बदल गया। जब पुलिस ने aftab को गिरफ्तार किया, पुलिस की सख्ती के चलते aftab ने सब बातें खोल दी गई और ये सब बातें इतनी ज़्यादा दिमाग को झन्नाने वाली थी कि जिसने भी सुना वो उसकी रूह कांप गई। aftab ने बताया कि वह मुझे शादी के लिए फोर्स कर रही थी, मैं शादी नहीं करना चाहता था, तो मैंने उसका कत्ल कर दिया। कत्ल के बचने के लिए, इन सब चीज़ों से बचने के लिए उसकी लाश के टुकड़े करे, फ्रिज में रखे, जिससे कि लोगों को शक ना हो, और उन टुकड़ों को हर रोज़ एक टुकड़े ले जाता। सोलह दिन से उन टुकड़ों को अलग अलग जगहों पर जंगल में फेंका जा रहा था, जिससे जानवर उसे खा लें और जो लाश है उसकी कोई भी पुष्टि ना कर पाए। इतना सुनने के बाद पिता के पैरों से ज़मीन खिसक गई। वो बेटी जो एक अरमान के चलते अपना घर बार सब कुछ एक प्रेमी के लिए छोड़कर आ गई थी, उसी प्रेमी ने उसको मौत के घाट उतार दिया था। अब पुलिस को सबूत इकट्ठा करने हैं। पुलिस लाशों के टुकड़ों को इकट्ठा कर रही है। पुलिस सब कुछ सबूत इकट्ठा कर रही है जिससे aftab के बचने के कोई भी चांसेस ना रहें। उम्मीद करते हैं इंसाफ होगा और इसके लिए एक ज़ोरदार आवाज़ उठाई जाएगी। हम ये भी कहेंगे कि माँ बाप के खिलाफ जाकर कोई भी काम ऐसा ना करे जिससे कि बाद में माँ बाप को ही सब कुछ भुगतना पड़े। प्रेमी ने छोड़ दिया, प्रेमी ने कत्ल कर दिया, लेकिन माँ बाप को ज़िंदगी भर के लिए रोना के लिए छोड़ दिया। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।